दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ तीन Tips जिससे आप रणजी आराम से खेल सकते हो। जी हाँ दोस्तों, इन तीन Tips को अगर आप ट्राई करते हो तो आपको 101% रिजल्ट ज़रूर मिलेंगे। और लास्ट वाली टिप को तो सुन के ही जाना, वही तो पूरी जान है वीडियो की। दोस्तों, हमारे देश के अंदर Cricket इतना ज़्यादा प्रचलित है कि सब लोग क्रिकेटर बनने की एक जुनून सा रखते हैं अपने अंदर। पर यहाँ पर सबसे बड़ी जो गलती कर जाते हैं लोग, वो ये कर जाते हैं कि वो अपने मन के अंदर तो क्रिकेटर बन जाते हैं पर अपने शरीर के तौर पे नहीं बन पाते। मेरे कहने का मतलब ये है कि आप क्रिकेटर बनने की बहुत पहले से सोच चुके हो, पर अभी तक आपने उसके अंदर कोई भी आगे हासिल नहीं की चीज़। बहुत सारे क्रिकेटर्स ऐसे हैं जिन्होंने एक अकेडमी ज्वाइन कर ली है, प्रैक्टिस शुरू कर दी है रेगुलर बेसिस पे, बट आपने अभी तक शुरू नहीं की। तो सबसे पहली टिप हमारी यही रहने वाली है कि आपको अपनी ट्रेनिंग या फिर आपकी प्रैक्टिस को कभी भी मिस नहीं करना, चाहे आप अकेडमी में करते हो, चाहे आप अपने घर पे ही क्यों ना करते हो, क्योंकि एक भी दिन आपकी प्रैक्टिस मिस हुई तो उस दिन का आपका जो भी पोटेंशियल था, आप उस दिन जो भी सीख सकते थे ना, वो सब आपका गया और थोड़े एक दिन का आपका टाइम था वो वेस्ट हो गया Cricket के तौर पे। तो अगर आप घर पे प्रैक्टिस करते हो तो आपको तो दुगना टाइम करना चाहिए, इसीलिए कभी भी प्रैक्टिस को स्किप मत करना। हाँ, कोई इंपॉर्टेंट काम हो तो आप एक दो दिन डिले कर सकते हो, बट ये नहीं कि आप अपने आपको मन नहीं कर रहा है या फिर आलस आ रहा है इसीलिए आप डिले कर दो। अगर आप ऐसे डिले करते रहोगे अपने आलस की वजह से या फिर अपने ऐसे टालते रहोगे तो हो सकता है Cricket भी आपको यूँ ही टाल दे। इसीलिए कभी भी मत करना, क्योंकि Cricket के अंदर टैलेंट की कोई भी कमी नहीं है। इंडिया के अंदर एक से बेहतर एक क्रिकेटर यूँ ही पड़े हुए हैं लाइनों के अंदर, इसीलिए आपको उनसे बेहतर निकलने के लिए आपको खुद को उनसे बेहतर बनाना होगा। तो रोज़ प्रैक्टिस करनी है और उनसे ज़्यादा अच्छी से प्रैक्टिस करनी है। दूसरी जो हमारी टिप है, सेट अ गोल। जी हाँ दोस्तों, आपको एक गोल सेट करना है कि मुझे इतने रन्स मारने हैं या फिर इतने विकेट्स लेने हैं। जी हाँ दोस्तों, जब तक आप ये नहीं करोगे तब तक आपको कोई भी फ़ायदा नहीं होगा। आप एक गोल सेट करके चलोगे, ये सोचोगे कि इस मैच के अंदर मेरे को 100 रन तो बनाने ही है या फिर 150 रन बनाने बनाने हैं, और आप उसके लिए अपना पूरे को झोंक दोगे कि हाँ भाई मेरे को पूरा अपना जो अंदर से है पूरा लगा दोगे दम, तब आपके हो सकता है ना बने उतने, क्योंकि पहले ट्राई में दूसरे ट्राई में नहीं बने, पर आपने पूरा अपना 100% दिया, उससे आपको पहले से बेहतर रिजल्ट ज़रूर मिलेगा। जैसे कि आप पहले 25-30 रन बनाते थे तो आज आप देखोगे कि आपने 50-60 या 70 रन बनाए हैं। और ये बहुत सारे क्रिकेटर्स ट्राई करते हैं, वो अपना एक गोल सेट करके जाते हैं मैच से पहले या फिर कहीं से भी जहाँ पर उनको खेलने का मौका मिलता है। जैसे कि बॉलर एक सेट करके जाता है कि आज मेरे को 4 विकेट लेने हैं, 5 विकेट लेने हैं। हो सकता है वो 5 विकेट ना ले पाए, पर उसने पूरा ट्राई किया कि मेरे को 5 विकेट लेना है, उससे थोड़े कम भी लेगा वो 3 विकेट, तब भी उसका परफॉर्मेंस है वो बहुत ही अच्छा पहुंचेगा। तो आपको ये करना है कि गोल जो है वो बड़ा रखना है, जिसकी वजह से अगर, अगर आप अपने बड़े गोल तक पहुंच भी ना पाओ तब भी आप इतना तो कर लो कि लोग आपकी तब भी तारीफ़ करें और आपका गेम तब भी इम्प्रूव होता रहे। तो ये बहुत ही अच्छी टिप है। वो कहते हैं ना, सपने बड़े जब तक देखोगे नहीं तब तक सच भी नहीं होंगे। इसीलिए आप बड़े बड़े गोल्स बनाओ। आज सच नहीं हो पा रहा वो गोल, पर कल ज़रूर होगा। बस आपको पहला पॉइंट जो अच्छे से याद है, कंसिस्टेंसी और प्रैक्टिस है, उसके टाइम को थोड़ा सा बढ़ा के रेगुलरिटी लेके आनी है। उसके बाद में ये आपका जो सेकंड पॉइंट है वो भी क्लियर होने लग जाएगा। जो तीसरा और सबसे अच्छा पॉइंट मेरे को लगता है वो ये है कि आपको सबसे हट के दिखना है। जी हाँ दोस्तों, आप भेड़ चाल में बिल्कुल भी ना चलें। भेड़ चाल क्या होती है, आप अपनी एकेडमी में जा रहे हो, हाँ मैं मीडियम सा परफॉर्म कर रहे हो, एवरेज ही हो मतलब प्लेयर, तो आप एवरेज ही बन के रह जाओगे। Cricket के अंदर देखो, अगर हम स्पेशली इंडिया की बात करें तो बहुत ज़्यादा कंपटीशन है, हर गली में आपको क्रिकेटर देखने को मिल जाएंगे और हो सकता है वो आपसे बेहतर भी खेलें। इसीलिए आपको दूसरों से हट के दिखना है। आपको मैंने एक Prithvi Shaw की एक वीडियो के अंदर बताया था कि Prithvi Shaw ने अपने स्कूल लेवल के अंदर एक ऐसा वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था, इतने ज़्यादा रन्स बना के कि वो पूरे टीवी पे छा गए थे, जबकि उन्होंने वो रन्स थे वो स्कूल लेवल पे बनाए थे, तब भी वो सेलेक्टर्स की नज़रों में आ गए थे। यहाँ तक कि मीडिया आज तक ये भी इनको कवर कर रहे थे। और जब उस टाइम पे वो सिर्फ तेरह साल की उम्र के थे, तो आप खुद सोचो उन्होंने स्कूल लेवल पे एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया और पूरे उसके अंदर छा गए। तो इसी को कहते हैं लोगों से हट के चलना। उन्होंने अगर एवरेज परफॉर्म किया होता तो उनको कोई नहीं जानता, इसीलिए आपको हट के परफॉर्म करना है। जो आज से पहले कभी नहीं हुआ वैसा परफॉर्म करोगे तो लोग आपकी तारीफ़ भी करेंगे और आप दूसरों से अलग दिखोगे। बट दोस्तों, अगर आपने हमारी Prithvi Shaw वाली वीडियो नहीं देखी जिसके अंदर हमने आपको बताया था कि Prithvi Shaw ने सिर्फ तेरह साल की उम्र में ही स्कूल लेवल पे एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया था बैटिंग करते हुए, तो हम उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, जिससे आप वाली वीडियो ज़रूर देखें। उस वीडियो को देखने के बाद में आपको ये तीसरा पॉइंट है वो अच्छे से समझ में आ जाएगा। आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करिएगा हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए।